डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामियात की क्लास में सबको वेलकम कहती हूँ। स्टूडेंट्स, हमने कल सबक नंबर नौ नमाज की पढ़ाई स्टार्ट की थी। आज हम उसकी रिमेनिंग पढ़ाई करेंगे, लेकिन आ, सबसे पहले आप अपना होमवर्क पहले नोट डाउन कर लें। होमवर्क आप लोगों का है सबक नंबर नौ नमाज, सफ़ा नंबर पैंतालीस की पढ़ाई करें। सबक नंबर नौ नमाज, सफ़ा नंबर पैंतालीस की पढ़ाई करें। सबने होमवर्क नोट डाउन कर लिया। चलें अब सारे स्टूडेंट्स सफ़ा नंबर पैंतालीस निकालें। सारे स्टूडेंट्स ने सफ़ा नंबर पैंतालीस निकाल लिया। तो बच्चों, सफ़ा नंबर पैंतालीस पर आज हम नमाज पढ़ने का तरीका सीखेंगे, ठीक है? आप लोग सब देखते जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम नमाज पढ़ने का तरीका सीखते हैं। अब हम नमाज पढ़ने का तरीका सीखते हैं। नमाज का तरीका। वज़ू के बाद साफ और पाक जगह पर किबला की तरफ रुख करके खड़े हो जाएं। किस तरफ आपने रुख करना है? किबले की तरफ, ठीक है। नमाज की नीयत करें। वज़ू करके एक पाक साफ जगह पर आपने जा, जा नमाज जो है तो वो डाल देनी है, ठीक है। लेकिन जा नमाज का रुख किस तरफ होगा या आपका मुंह किस तरफ होगा? किबले की तरफ होगा। और फिर हमने क्या करना है? नमाज की नीयत करनी है। इधर देखें, तस्वीर नंबर एक में देखें, बच्चे को देख लें। इसी तरह आपने जब नीयत करनी है तो आपने अपने दोनों हाथ बिल्कुल स्ट्रेट रखने हैं, सीधे रखने हैं, बिल्कुल अपने हाथ अपने जिस्म के साथ ही रखने हैं। और लड़कियों के लिए भी इसी तरह है, ठीक है। इसमें बच्चों के लिए यानी लड़कों के लिए और लड़कियों दोनों के लिए जो तरीका है वो दिया गया है, सेम तरीका है। लेकिन लड़के क्या पहनेंगे? अपनी टोपी, और लड़कियों के सारे बाल जो हैं तो वो बंधे हुए हों और नज़र ना आए, ठीक है, क्योंकि एक भी बाल नज़र आएगा तो नमाज नहीं होगी। ये आप लोगों को मस्ट आप जहन में रखना चाहिए। अच्छा, पूरे बाल आपके बिल्कुल आ, कवर हो। अच्छा, अब नंबर टू हमारे पास क्या है? लड़के दोनों हाथ कानों तक उठाकर अल्लाह अकबर कहें और हाथों को नाफ के नीचे बांध लें।
ठीक है? लड़कों ने क्या करना है? दोनों हाथों के लिए इस पिक्चर को देखें। तस्वीर नंबर दो में भी दिया गया है। इस लड़के को देख लें कि दोनों हाथों को कानों तक उठाकर अल्लाह अकबर कहना है। और फिर हाथों को कहाँ बांधना है? नाफ के नीचे। लड़कियों ने क्या करना है? लड़कियाँ दोनों हाथ कंधों तक हाथ उठाएँ। दोनों हाथ कंधों तक उन्होंने उठाना है और अल्लाह अकबर कहने के बाद सीने पर हाथ बाँध लें, ठीक है? अपने दोनों हाथ देखें, कंधों तक अपने दोनों हाथ उठाए, दोनों हाथों को कंधों तक उठाया और अल्लाह अकबर कहा, ठीक है? और फिर उन्होंने कहाँ रखना है? सीने के ऊपर रखना है। समझ आ रही है ना आप लोगों को? अच्छा बच्चों, अब हम सफ़ा नंबर छियालीस की तरफ़ चाहते हैं। सारे बच्चे सफ़ा नंबर छियालीस निकालें। सफ़ा नंबर छियालीस निकाल लिया। अब क्या करना है? ठीक है, अब अदब से खड़े होकर सना पढ़ें। आपको पता है ना, हमने सुनहरी कायदा में पढ़ा था, सना तो हम पढ़ चुके हैं, उसमें सना आपको याद भी होगा, क्योंकि मैंने होमवर्क में भी दिया था आपको, ठीक है? तो अब अदब से खड़े होकर सना पढ़ें। अच्छा हमने क्या क्या किया? हमने आ, अभी तक सबसे पहले जो है हमने वज़ू किया, उसके बाद हमने नमाज़ के लिए एक साफ़ जगह पर जा नमाज़ को बिछाया, उसके बाद हम किबला रुख खड़े हो गए, जा नमाज़ को उसी सीध में हमने बिछाना है, किबला रुख खड़े होकर नीयत बांधी, उसके बाद क्या किया कि हमने नीयत के बाद लड़कों ने अपने दोनों हाथ कानों तक उठाए और अल्लाह अकबर कहा और अपने हाथों को नाफ के नीचे बांधा। और गर्ल्स ने क्या किया कि उन्होंने अपने दोनों हाथ कंधों तक उठाए और अल्लाह अकबर कहा और अपने हाथों को सीने के ऊपर रख दिया, ठीक है, या बाँध दिया। अब अदब से खड़े होकर हमने सना स्टार्ट की। सना सना क्या है? सुबहाना कल्लाहुम्मा, सुबहाना कल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व बिहम्दिका व तबारा व तबारकस्मुका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक वला इलाहा गैरुक। अभी जब मैं ये पढ़ रही हूँ ना तो सारे बच्चों ने मेरे साथ साथ पढ़ना है, ठीक है, ताकि आप लोगों की दोहराई भी साथ साथ होती जाए, अच्छा होती जाए।
इसके बाद ताऊज़, तस्मिया और सूरह फातिहा पढ़ें। इसके बाद अच्छा इसके बाद ताऊज़, तस्मिया और सूरह फातिहा पढ़ें। ठीक है? अब ताऊज़ क्या है? ताऊज़ हमारा है आऊज़ु आऊज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश्शैतान मिनश्शैतानिर्रजीम निर्रजीम। तस्मिया क्या है? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमान हिर्रहमानिर्रहीम निर्रहीम। तस्मिया भी पढ़ लिया हमने। उसके बाद हम पढ़ेंगे अल्हम्दु अल्हम्दु लिल्लाहि। तो स्टूडेंट्स, उसके बाद अब हम तस्मिया के बाद हम पढ़ेंगे सूरतुल फातिहा। ठीक है, यहाँ पर नहीं लिखा, आप लोग अपने साथ राइट कर लें इस तरह, आपको पता हो ये क्या है, सूरह फातिहा या सूरतुल फातिहा। अल्हम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन वलद्दाल्लीन आमीन। ठीक है, सबने सूरह फातिहा पढ़ने के बाद क्या करना है, कोई सी भी सूरत पढ़नी है। वैसे तो हम बच्चों को सूरह इखलास पढ़ाते हैं ना, सूरह इखलास जो है तो छोटी सी सूरत है, तो इस वजह से जल्दी से याद भी हो जाती है, तो सूरह इखलास जो है तो ज़्यादातर बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर आप कोई भी सूरत पढ़ सकते हैं। इसके बाद कुरान की कोई सूरह फातिहा पढ़ लिया हमने। अब बच्चों यहाँ पर हमने कोई सी भी सूरत पढ़नी है, ठीक है, कोई सी भी सूरत हो, आ, क्योंकि सूरह इखलास जो है तो ये ज़रा इजी सी सूरत है, तो बच्चे आसानी से लर्न कर लेते हैं, तो सारे बच्चे ज़्यादातर सूरह इखलास ही पढ़ते हैं। लेकिन आप इसमें कुरान की कोई भी सूरत, यानी तीस पारे हैं, इतने इतनी ज़्यादा सूरतें हैं, एक सौ चौदह सूरतें हैं ना, तो उसमें से आप कोई भी पढ़ सकते हो। इसके बाद कुरान की कोई भी सूरत पढ़ें।
कुल हुवल्लाहु अहद, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद, लम यलिद लम यलिद वलम यूलद वलम यूलद वलम यकुल लहू वलम यकुल लहू कुफुवन अहद कुफुवन अहद। अब देखें यहाँ पर जो पिछले पिछले पेज पे हमने जो पढ़ा था ना कि बच्चों ने, बॉयज़ ने क्या करना है, उन्होंने यहाँ पर नाफ के नीचे अपने हाथ बांधने हैं और लड़कियों ने अपने सीने के ऊपर हाथ बांधने हैं, तो वो तरीका इधर भी ये देखें दिया गया है। और ये सारा आपने इसी तरह इधर खड़े होके ही ये आप लोगों ने पढ़ना है, ठीक है। चलें फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम।